इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। सभी मुख्य समाचार जानना आप सभी लोगों के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन और राहुल गांधी के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, हैशटैग वी सपोर्ट इंडिया। दरअसल दोस्तों पहली बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें, पूर्व क्रिकेटर वेंकटेश प्रसाद ने अमित शाह के बेटे जय शाह को बताया है भ्रष्ट और घमंडी आदमी। ट्वीट सोशल मीडिया पर जमकर के हो चुका है वायरल। जी हाँ दोस्तों, खबर बताते चले आप लोगों को, अमित शाह के बेटे जय शाह अक्सर विवादों में बने रहते हैं। विपक्ष भी कई तरह के सवाल उठाता है कि आखिर बीसीसीआई में जय शाह की एंट्री कैसे हो गई और यहां पर आरोप लगाता है कि वे गृह मंत्री अमित शाह के बेटे हैं, इसलिए उनको बीसीसीआई में जगह दी गई। और वहीं आप लोगों को बताते चलें, पूर्व क्रिकेटर वेंकटेश प्रसाद ने यहां पर बीसीसीआई और एसीसी की जमकर के आलोचना की है और यहां पर उसके बाद में उन्होंने बीसीसीआई के सचिव जय शाह को भ्रष्ट और अहंकारी आदमी तक कह दिया है, जिसके बाद इस पूरे मुद्दे ने सोशल मीडिया पर यहां पर जगह बनाई है और लोग तमाम तरह की अपनी प्रतिक्रियाएं देते हुए नजर आ रहे हैं। एक यूजर ने यहां पर बीसीसीआई के खिलाफ बोलने की उनकी हिम्मत और साहस की सराहना की है, जो कि कमेंटेटरों में से किसी भी पूर्व क्रिकेटर ने नहीं किया है। हालांकि कुछ घंटों के बाद ही वेंकटेश प्रसाद ने अपना यह ट्वीट डिलीट कर दिया, जिसके बाद यहां पर लोगों ने अनुमान लगाया कि शायद उन्हें बीसीसीआई अधिकारियों ने धमकी दी है। ये यहां पर दोस्तों पूरी खबर है। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। खोखले विकास की खुली है पोल, दुनिया के सामने भाजपा सरकार ने कराई है जमकर के किरकिरी। सत्ताईस सौ करोड़ रुपए कर दिए हैं। सोहा भारत मंडपम में पानी भरने का वीडियो शेयर करके कांग्रेस ने कसा है तंज। राजधानी दिल्ली के भारत मंडपम में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ। जी ट्वेंटी सम्मेलन के बीच यहां पर कल रात से दिल्ली एनसीआर में जोरदार बारिश हो रही है, जिसके बाद कई इलाकों में पानी भर गया है। दावा किया जा रहा है कि बारिश की वजह से भारत मंडपम के परिसर में जबरदस्त तरीके से पानी भर गया है। अब कांग्रेस ने यहां पर भारत मंडपम में पानी भरने का वीडियो शेयर करके मोदी सरकार पर तंज कसा है। कांग्रेस ने एक्स पर भारत मंडपम का एक वीडियो शेयर करके लिखा है कि खोखले विकास की पोल खुल गई है। जी ट्वेंटी के लिए भारत मंडपम तैयार किया गया, सत्ताईस सौ करोड़ रुपए लगा दिए गए, एक बारिश में पानी फिर गया पूरे पैसे पर। ये यहाँ पर दोस्तों पूरा मामला है जो कि अब सोशल मीडिया पर पूरे मुद्दे पर जमकर के चर्चा हो रही है और लोग भाजपा सरकार को जमकर के ट्रोल कर रहे हैं और गोदी मीडिया भी ये खबर दिखाने को तैयार नहीं है। आप लोगों की क्या कुछ राय है, अपनी महत्वपूर्ण राय भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा। दोस्तों एक और अपडेट की तरफ चलते हैं।
जी ट्वेंटी समिट में हिस्सा लेने आए राष्ट्राध्यक्ष राजघाट पर उमड़े हैं। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को दी गई है श्रद्धांजलि। इस पूरे मामले पर अब कांग्रेस के नेता की तरफ से बड़ी प्रतिक्रिया सामने निकल के आई है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बताते चले यहाँ पर महाराष्ट्र में विपक्ष के नेता विजय वडेट्टीवार की तरफ से एक बड़ा बयान सामने निकल के आया है, जिसमें कांग्रेस के नेता ने कहा है कि बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और बापू को एक तरफ करके हिंदुस्तान का इतिहास पढ़ा और लिखा किसी भी कीमत पर नहीं जा सकता है। हिंदुस्तान के इतिहास से इन दोनों का नाम कभी भी नहीं मिटाया जा सकता है। हमें गर्व है कि जी ट्वेंटी की टीम बापू की समाधि पर गई। सवाल यही है कि किसकी समाधि पर जाएं। भाजपा में ऐसा कोई नहीं जिसकी समाधि में जाया जा सके। ऐसा इतिहास कांग्रेस बापू का है। ये यहाँ पर कांग्रेस के नेता की तरफ से बड़ा बयान सामने निकल के आया है। ये यहाँ पर दोस्तों पूरी खबर है। आप लोगों की इस खबर पे क्या कुछ राय है, अपनी महत्वपूर्ण राय भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। राजद्रोह कानून पर आर पार के मूड में नजर आ रहे हैं सीजेआई चंद्रचूड़। केंद्र की आपत्ति के बावजूद यहां पर सुप्रीम कोर्ट करने जा रहा है पूरे मामले पर सुनवाई। एक सौ बावन साल पुराने राजद्रोह कानून को चुनौती देने वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट 12 सितंबर को सुनवाई करेगा। इस मामले की सुनवाई chief justice D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच करेगी। इससे पहले 1 मई को केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से कहा था कि राजद्रोह को अपराध बनाने वाली आईपीसी की धारा 124 ए की समीक्षा की जा रही है। इसके बाद कोर्ट ने पूरे मामले पर सुनवाई स्थगित कर दी थी। हालांकि सुनवाई की तारीख आने से पहले ही 11 अगस्त 2023 को गृहमंत्री अमित शाह ने लोकसभा में यहां पर तीन कानूनों में बदलाव के लिए बिल पेश किया। इसमें राजद्रोह कानून खत्म करना भी शामिल है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट केंद्र के इस बात से यहां पर इत्तेफाक नहीं रखता है। यही वजह है कि राजद्रोह कानून पर सीजेआई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली बेंच अब यहां पर खुद सुनवाई करने जा रही है। ये यहां पर देख सकते हैं कि आर पार के मूड में नजर आ रहे हैं अब सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। घोसी उपचुनाव में जबरदस्त जीत के बाद यहां पर इंडिया गठबंधन के तमाम नेता गदगद नजर आ रहे हैं। हाल ही में हुए देश की सात सीटों पर उपचुनाव के नतीजे आने के बाद इंडिया गठबंधन ने एनडीए पर बढ़त बनाई चार तीन से, और वहीं अब यहां पर शरद पवार की तरफ से बड़ा बयान आया है। केजरीवाल का क्या कुछ कहना है, हम आप लोगों को दोस्तों बताते चले। यहां पर एनसीपी के अध्यक्ष शरद पवार ने कहा है कि हम देश के लोगों को अच्छी सरकार देंगे। शरद पवार ने आगे कहा है कि मैं वादा करता हूं, हम रुकेंगे नहीं, जो गलत रास्ते गए हैं उन्हें सही रास्ते पर लाएंगे, यह काम हम मिलकर के करेंगे। शरद पवार ने आगे कहा है कि आज देश में चाहे किसान की समस्या हो या मजदूरों की या फिर नौजवान साथियों की समस्या हो, बीजेपी से हर वर्ग के लोगों में जबरदस्त नाराजगी है।
और वहीं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने यहाँ पर कहा है कि यह गठबंधन 28 राजनीतिक दलों का नहीं बल्कि 140 करोड़ भारतीयों का है, जो 21वीं सदी के भारत के निर्माण के लिए एकजुट हुए हैं। केजरीवाल ने मोदी सरकार पर हमला करते हुए कहा है कि यह भारत की अब तक की सबसे भ्रष्ट और अहंकारी सरकार है। ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि शरद पवार और केजरीवाल की तरफ से प्रतिक्रिया सामने निकल के आई है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर बताते चलें, मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव में बीजेपी की जन आशीर्वाद यात्रा के जवाब में जन आक्रोश यात्रा निकालेगी कांग्रेस पार्टी। Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी भी यात्रा में होंगे शामिल। खबर बताते चलें, मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव के लिए अब 100 दिन से भी कम का समय बचा हुआ है। यहां पर सत्ता की लड़ाई मुख्य रूप से कांग्रेस और बीजेपी के बीच में है। दोनों ही पार्टियां लगातार मतदाताओं को लुभाने में लगी हैं। सत्तारूढ़ बीजेपी यहां पर अपनी जन आशीर्वाद यात्रा निकाल रही है और वहीं विपक्षी कांग्रेस शिवराज सरकार की नाकामियों को लेकर के जन आक्रोश यात्रा निकालने जा रही है। कांग्रेस की जन आक्रोश यात्रा बीजेपी की जन आशीर्वाद यात्रा के मुकाबले 19 सीटों को ज्यादा कवर करेगी। इन यात्राओं में कांग्रेस के टॉप लीडर Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी भी शामिल होंगे। मध्य प्रदेश में चुनावी यात्राओं का मौसम शुरू हो चुका है और अब यहां पर प्रियंका गांधी और Rahul Gandhi खुद यहां पर कमान संभालेंगे और माना जा रहा है कि Rahul Gandhi का फोकस ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर प्रचार करने का है, जनता के बीच में पहुंच बनाने का है। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर न है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।